आज से कुछ साल पहले ये खबर आई थी कि उत्तर कोरिया ने जो जमीन के नीचे हाइड्रोजन बम विस्फोट किए थे, वो अब तक के किए गए सबसे बड़े न्यूक्लियर विस्फोट थे। कुछ अनुमानों के अनुसार इनका वजन 100 किलोटन था, जो 1945 में अमेरिका द्वारा नागासाकी पर गिराए गए फैटमैन बम से पाँच गुना अधिक शक्तिशाली था, जिससे सत्तर हजार लोग तुरंत मारे गए थे। लेकिन यह अभी भी पृथ्वी पर अब तक के सबसे बड़े मानव निर्मित विस्फोट, सोवियत संघ के Tsar Bomba या फिर कहें बमों के राजा की तुलना में कम है, जो 1961 में परमाणु हथियारों की होड़ के चरम पर टेस्ट किया गया था। उस हाइड्रोजन बम ने पचास हजार किलोटन या फिर कहें 50 मेगाटन की चौंका देने वाली शक्ति पैदा की थी। उस समय की एक रिपोर्ट में कहा गया था कि Tsar Bomba ने आर्कटिक Novaya Zemlya द्वीप समूह में परीक्षण स्थल के 55 किलोमीटर के भीतर सभी इमारतों को नष्ट कर दिया था। चारों ओर सैकड़ों किलोमीटर तक इमारतें नष्ट हो गईं और खिड़कियां टूट गईं। यहाँ तक कि फिनलैंड और नॉर्वे में भी खिड़कियां टूटने की खबरें थीं। कहते हैं विस्फोट से उत्पन्न हुई शॉकवेव ने ग्रह के चारों ओर तीन बार चक्कर लगा लिए। ये फिजिकली एक विशाल बम था, जिसका वजन 27 टन और लंबाई लगभग 8 मीटर थी, जिसका अर्थ है कि यह एक वास्तविक हथियार के रूप में पूरी तरह से अव्यवहारिक था। इसे मानवीयुक्त विमान से पैराशूट द्वारा गिराया गया। इस दौरान विमान चालक दल बाल बाल बचे। बाद में ये सामने आया कि बम और भी अधिक शक्तिशाली हो सकता था। इसे मूल रूप से 100 मेगाटन विस्फोट उत्पन्न करने के लिए डिजाइन किया गया था, लेकिन व्यापक आबादी को प्रभावित करने वाले परमाणु प्रभाव को रोकने के लिए इसे कम कर दिया गया। सोवियत संघ ने 1960 के दशक में Novaya Zemlya में अत्यधिक शक्तिशाली परमाणु हथियारों के कई अन्य परीक्षण किए थे, जिनकी क्षमता 20 से 24 मेगाटन थी। लेकिन जुलाई 1945 में परमाणु हथियार युग की शुरुआत के बाद से 2000 से अधिक जानबूझकर किए गए परमाणु विस्फोटों में से आधे से अधिक अमेरिका द्वारा किए गए हैं, जो अभी भी युद्ध में परमाणु हथियारों का उपयोग करने वाला एकमात्र देश है। नवंबर उन्नीस सौ बावन में अमेरिका ने दुनिया का पहला हाइड्रोजन बम विस्फोट किया था, जो कि अमेरिका द्वारा बनाए गए बमों से कहीं अधिक शक्तिशाली बम था। कोडनेम आईवी माइक बयासी टन वजनी हथियार को प्रशांत महासागर में मार्शल द्वीप समूह में डेटोनेट किया गया था। इसकी विस्फोटक शक्ति 10 मेगाटन थी। एक भौतिक विज्ञानी और अमेरिकी परमाणु कार्यक्रम में अग्रणी व्यक्ति हेरोल्ड एग्न्यू वहां खड़ी उन्हीं नावों में से एक पर सवार थे। विस्फोट के बाद में उन्होंने कहा, जो चीज़ मैं कभी नहीं भूलूंगा वो है वहां पैदा हुई गर्मी, जो बस धीरे धीरे लगातार बढ़ती रही। ये वास्तव में काफी भयानक अनुभव था। विस्फोट का बादल लगभग 50 किलोमीटर ऊंचा और 100 किलोमीटर चौड़ा था, जिसने अलुगिलब द्वीप को पूरी तरह से नष्ट कर दिया। आसपास के लोगों को हटा दिया गया था। कई लोग कभी वापस नहीं लौटे, लेकिन प्रभाव अपेक्षा से अधिक व्यापक थे। इसके बाद के दिनों में पड़ोसी एटोल में सैकड़ों लोग परमाणु प्रभाव के संपर्क में आए। साथ ही क्षेत्र में एक जापानी मछली पकड़ने वाली नाव के चालक दल भी विकिरण बीमारी के चपेट में आ गए।
लेकिन उन्नीस सौ सत्तानवे में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी ने कहा कि बिकनी एटोल को वर्तमान रेडियोलॉजिकल परिस्थितियों में स्थायी रूप से पुनर्स्थापित नहीं किया जाना चाहिए। Tsar Bomba, Soviet thermonuclear bomb जिसे 30 अक्टूबर 1961 को आर्कटिक महासागर में Novaya Zemlya द्वीप पर एक परीक्षण में विस्फोटित किया गया था, अब तक का सबसे बड़ा परमाणु हथियार है, जिसका कि रिकॉर्ड आज तक कोई भी देश नहीं तोड़ पाया। भविष्य में इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।